बात आज की दो बड़ी खबरों की काची काम कोटी पी मट के शंक्राचार जैंदर सरस्थी को आज समाधी दी जाएगी लंबी बिमारी के बाद कल उनका निधन हो गया था जिसके बाद उन्हें आज समाधी दी जा रही है दूसरी खबर पूर्व वित्त मंत्री पीची दमरं के वेटे कार्थी चीदमरं की गिरफ्तारी से जुड़ी हुई है आनेक्स मीडिया घोटाले मामले में कार्थी चीदमरं ने CBI से उन्हें गिरफ्तार कर लिया था कल जिसके बाद कल ही CBI ने कोट में उने पेश किया काची कामकोटी पीट के शंक्राचार जैंद्र सरस्वती को आज समाधी दी जा रही है कल लंबी बिमारी के बाद उनका निधन हो गया था शंक्राचार जहिंद्र सरस्वती को काची पूरम शंक्राचार श्री चंद्र शिकेंद्र सरस्वती के बगल में समाधी दी जाएगी सुबह 7 बजे से ही उन्हें समाधी देनी की प्रक्रिया शुरू हो गई है जो दिन के 11 बजे तक चलीगी इससे पहले कल शंकराचारे जयेंद्र सरस्वती के निधन पर राश्ट्रपती प्रधानमंत्री और कॉंग्रेस अध्यक्षा राहूल गांधी ने शोग जताया था जयेंद्र सरस्वती 1954 में 19 साल की उम्र में काची मट के 79 शंकराचारे बने थे विजेंद्र सरस्वती काची कामकोटी पीट के अगले शंकराचारे बनाए गए कांची कामकोटी पीट के शंकराचारे जयेंद्र सरस्वती का कलनिधन हो गया शंकराचारे सांस लेने में तकलीफ के बाद अस्पताल में भरती थे जयेंद्र सरस्वती 1954 में 19 साल के उम्र में कांची मट के 79 शंकराचारे बने थे यह मोदी ने उनके निधन पर शोग जताते हुए उनके साथ अपनी तस्वीर भी शेयर की मोदी ने अपने शोक संदेश में लिखा जयेंद्र सरस्वती के निधन पर शोग जताया और ट् teachers किया कोजेश्य जेंद्र सरस्वती शंकराचारे की निधन की खबर सुनकर दुक हुआ भगवान उनकी आत्मा को शान्ति दे राजपती रामनाद कोविन ने भी शंक्राचारे जैंद्र सरस्वती की निधन पर शोग जताया संग प्रमुक मोहन भागवत ने भी उनके निधन पर दुग जताया है शंक्राचारे जैंद्र सरस्वती कांची कामकोठी पीट के उनत्तरवे मठ प्रमुक थे 18 जुलाई 1935 को शंकराचारे बनने से पहले उनका नाम सुप्रमन्यन महादेव अयर था 68 फे शंकराचारे चंद्र शेखरंद्र सरस्वती ने उन्हें उत्तराधिकारी बनाया सिर्फ उन्ने साल के उम्र में जैंद्र सरस्वती मट के उत्तराधिकारी बने जैंद्र सरस्वती को चारो वेदों का ज्याता माना जाता था शंकराचारे जैंद्र सरस्वती ने मट को धार्मिक काम के साथ साथ सामाजिक कामों में भी लगाया कांची कामकोटी पीट कांची पुरम में स्थापित एक हिंदू मट है जिसे पांच पंच भूच थलों में एक माना जाता है मट के पीटा दिपती को शंकराचारे कहा जाता है कांची, कामकोटी मट, स्कूल और आखों का अस्पताल चलाता है मट कई तरह के समाज सुलहार के काम भी करता है चंद्रशेकरेंद्र सरस्वती मट के सामाजिक कामों के पक्ष में नहीं थे लेकिन जैंद्र सरस्वती ने मट को सामाजिक कामों से जोडा शंकराचारे जैंद्र सरस्वती आम लोगों के साथ-साथ राजनिताओं में भी बेहत लोग प्रियत है जिसकी वज़े से कांची कामकूटी मट को ताकतफर बनाने में उन्हें मदद मिली जैंद्र सरस्वती के समय मट में NRI और राजनितिक गतिविद्या बढ़ी कांची मट की ओर से कई स्कूल और अस्पताल जलाए जाते हैं पूर पीम अठल बिहारी बाजपई और पीम मोदी भी उनके प्रशन सक हैं जैललिता जैंद्र सरस्वती को अपना ध्यात्मिक गुरू मानती थी शंकराचारे जैंद्र सरस्वती का नाता विवादों से भी रहा है शंकराचारे जैंदर सरस्वती पर मट के मैनेजर की हत्या का आरोप लगा मैनेजर शंकर रमन की हत्या के आरोप में जैंदर सरस्वती गिरफतार भी हुए थे 2004 में दिवाली के दिन उन्हें गिरफतार किया गया लेकिन बाद में 2013 में पुड़ुचेरी की कूट ने हत्या के आरोप से बरी कर दिया जैंद्र सरस्विती के बाद शंकर विजेंद्र सरस्वती कांची कामकोठी मट के प्रमुख होंगे जैंदर सरस्वती ने 1983 में विजैंदर सरस्वती को उतराधिकारी घोशित किया था ब्यूरर रिपोर्ट, जी मीडिया अब आपको ये बताते हैं कि शंकराचार जैंदर सरस्वती को कैसे समाधी दी जाएगी शंक्राचार जहिंदर सरस्वती की समाधी परक्रिया सुबै से ही शुरू हो कई है देश भर से आए वैदिक पंडित मंत्रो चारण के साथ विशेश पूजा करेंगे विशेश पूजा में चारों वेदों से अलग-अलग मंत्रों का पाठ किया जाएगा अंतिम दर्शन के लिए व्रिंदावन एनेक्सी में पार्थिव शरीर वक्खा जाएगा व्रिंदावन एनेक्सी में शंक्राचार्य चंद्रशेकर सरस्वती की समाधी है जहिंद्र सरस्वती को भी शंकराचार चंद्रशेकरेंद्र सरस्वती के बगल में ही समाधी दी जाएगी अंतिम दर्शन के बाद जहिंद्र सरस्वती को आसन मुद्रा में ही समाधी दी जाएगी समाधी के लिए पार्थिव शरीर को बास के एक बड़े तोकरे में रखा जाएगा समाधी के लिए तोकरे को 7 इंटू 7 पीट के एक गहरे गड़े में रखा जाएगा गड़े में कई तरह की जड़ी बूटिया नमक और चंदन डाला जाएगा इसके बाद पर्मपरा के मुताबिक कबाल मोक्षम की परक्रिया की जाएगी कबाल मोक्षम के लिए सिर्के प्रतिक के तौर पर नारियल होडा जाता है इसके बाद समाधी के उपर तोलसी का एक पौधा भी लगाया जाएगा सुबह से शुरू हुई समाधी परक्रिया ग्यारे बजे तक चलेगी काची कामकोटी पीट में कल से ही लोग दर्शन करने के लिए पहुँच रहे हैं साची शंकरमट के मैरेजर सुदर्शन ने बताया कि कल से अब तक एक लाख लोग उने शंकराचारी के दर्शन किये अब तक चलेगी झाल, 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 झाल.